गाइस मैं आज बनाने जा रही हूँ Home Made keratin treatment वाली क्रीम, जो कि हम सलून में बहुत पैसे खर्चे हैं। आज वो मैं बनाऊंगी घर में। चलो करते हैं बनाना शुरू। बाहर आपको जाने की ज़रूरत नहीं, सब कुछ आपको आपकी किचन में ही मिल जाएगा। तो हमें चाहिए दो चम्मच राई और दो चम्मच चिया सीड, सबको दो दो चम्मच ही लेना है। दो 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 चम्मच अलसी, सब कुछ आपको मैंने रात को भिगो के रखी थी तो उसका ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आता है। तो सब कुछ आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपने इसमें डालना है दो गिलास पानी। उसके बाद आपने इसको रख देना है गैस पे। जब तक दो गिलास का एक गिलास नहीं रह जाता, आपको उसको प्रॉपर हिलाना है, बिल्कुल भी नीचे नहीं लगनी चाहिए। गाइस मैंने सलून से भी बहुत बार कराई है, सात से आठ बार करा चुकी हूँ और मेरे बालों की माँ बहन एक हो चुकी है। तो सब कुछ घर का ही यूज़ करूँगी अब मैं थोड़े टाइम। ये गाइस मेरे से गिर गई है, अपनी माँ से चिमटा या बेलन बिल्कुल भी मत खाना, तो इसको साथ साथ साफ़ कर देना। गाइस मेरी बहुत ज़्यादा मेहनत लग रही है, कभी कोई चीज़ नहीं थी, मतलब अलसी के दाने मुझे पूरे नहीं मिले, थोड़ी थी स्पेशल बाजार गाइस आपने रील देखी है जो चाय के ऊपर बेलन रखो तो चाय बाहर नहीं आती, तो मैं कहा चलो आज मैं भी ट्राई करती हूँ। गाइस ऐसे हैक्स बिल्कुल भी मत ट्राई करा करो, देखो बाहर आ गई ऑलरेडी, मेरी पहले गिर गई थी बाहर, बेल बज गई थी तो उसके चक्कर में गिर गई। एक सेकंड के लिए आपका ध्यान इधर से उधर होगा, बाहर निकल जाएगी। तो आप इसको कंटिन्यू चम्मच मारते रहना, क्योंकि जैसे दूध बाहर आ जाता है ना, आपकी नज़र इधर से उधर हुई तो इसके साथ भी ऐसा ही होता है। बहुत मेहनत लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। और चावल शाइन के लिए अच्छे होते तो मैं बिल्कुल लास्ट में डाल डाले हैं चावल, पहले नहीं डाले क्योंकि वो ज़्यादा उबल जाते तो ज़्यादा थिक हो जाते, इसलिए मैंने लास्ट में डाले। चावल भी आपने दो चम्मच ही डालने हैं। तो गाइज़ मेरा मुझे लगता है कि रेडी हो चुका है। गाइज़ आप लोग यही सोच रहे हो कि मैंने आपका हाल चाल नहीं पूछा। हाल चाल देखो मैं कुछ नहीं कर सकती, मैं कर सकती हूँ स्किन का, बालों का, तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना सकती हूँ। तो मतलब एक और वीडियो मैं बनाने वाली हूँ, वो मैं आपको बताती हूँ बाद में। तो मुझे लगता है मेरी क्रीम रेडी हो चुकी है। इसमें लाइन जब बन जाएगी ना, आपने तब इसको बंद करना है। तो हम थोड़ी देर और इसको वेट करेंगे, मतलब कुछ सेकंड। अभी मैं चेक कर रही हूँ इसको कि लाइन प्रॉपर बन रही है कि नहीं, पर मुझे लगता है कि लाइन बन रही है। ये भी मैंने बहुत ज़्यादा वायरल ये वाली वीडियो हो रही थी तो रेडी है। चलो इसको छानना हम शुरू करते हैं। आपको पोनी ले लेनी है, चाय वाली या कोई वाली भी। उसके अंदर गाइज निकल नहीं रहा है, ये क्या हो रहा है गाइज, बिल्कुल भी नहीं निकल रहा है। मेरी बहुत मेहनत लग रही है, सुबह से शाम हो चुकी, मतलब तीन घंटे मुझे इस चीज़ को लग चुके हैं। मतलब एक तो प्रॉपर रेडी नहीं हो रहा है, छानी से नहीं निकल रहा है। तो मैंने एक मलमल का कपड़ा लिया है बिल्कुल सॉफ्ट, मतलब जो धोती होती मैंने अपने भैया की वही फाड़ ली गाइस, क्योंकि यार गाइस इसमें तो छेद ओए होए, ये तो सारी मेरी मेहनत वेस्ट जा रही है। अब क्या करूँ मैं गाइस, आप मैं आपको बताऊंगी कि, कि मतलब एक जो होता है ना सॉफ्ट वाला कपड़ा, राई थोड़ी बहुत निकल भी जाए तो कोई बात नहीं। अब मैंने दूसरी साइड से कपड़ा फाड़ के लेके आई हूँ, तो देखते हैं इसमें से कैसे निकलता है। गाइज आपको लगता है इजी देखने में, मैं पर ये ईजी बिल्कुल भी नहीं है। आपको हाथ लग रहा है कि हाथ लगाओ और बाहर निकला गया, ऐसा कुछ नहीं है। मेहनत बहुत ज़्यादा मेरी लग रही है, तो भगवान करे मेरी मेहनत पूरी रंग लेके आए। आपने भी ये रील देखी है, वायरल बहुत ज़्यादा है, तो मैंने तो देखी गाइज। मैं अपने बालों के लिए कुछ भी कर सकती हूँ, अपनी स्किन के लिए और बालों के लिए। जो मैं आपको बता रही थी कि मैं वीडियो बनाने वाली हूँ, स्किन से रिलेटेड बनाने वाली हूँ, जैसे मदर के जैसे बेबी होने वाला होता है उसके पैचेस पैचेस टाइप फेस पे होते हैं, उसके ऊपर वीडियो बनाने वाली हूँ। तो गाइज़ आपने एक चम्मच एलोवेरा जेल डालना है। गाइज़ मेहनत मेरी बहुत लग चुकी है और देखो ज़्यादा नहीं निकला, पर मेरे बालों के लिए इतना बहुत है। तो इसको लगाना शुरू करते हैं। तो आप मेरे बाल देख लो, ये बाल मेरे बिल्कुल ही नेचुरल है। तो आपने इसमें बहुत चीज़ों का ध्यान रखना है, वो मैं आपको बताती हूँ। आपने जैसे आपके पास कोई हो तो आप कोशिश करना कि उससे लगवाना, अकेले बहुत ज़्यादा मुश्किल है वीडियो बनाना। आप वीडियो नहीं बनाओगे, मुझे पता है, वीडियो मैं बना रही, मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल हुई। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना। सौ लाइक तो दो सौ लाइक कम से कम करना गाइस, प्लीज़ कर दोगे तो थैंक यू सो मच. चलो लगाना शुरू करते, एक एक लेयर लेके हमने लगाना है। मुझे बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही थी, आप कोशिश करना अपनी मदर से या सिस्टर से किसी ना किसी से लगवा लेना। जैसे keratin हम करवाते हैं तो साथ साथ कॉम करते हैं, तो आपने एक चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है कि बिल्कुल सीधे आपके बाल होने चाहिए। कॉम करी जाना साथ साथ, आपके बिल्कुल भी स्ट्रेट मतलब ना वो बल नहीं पड़ना चाहिए बालों में, सीधे ही रहने चाहिए। तो जितने आप keratin लगाओ और साथ में कॉम करके रख लेना। नेक्स्ट साइड भी हम ऐसे ही करेंगे, लगाएंगे और कॉम करेंगे। गाइस बिल्कुल ही जैसे keratin शाइन कितनी आ रही है बालों में, मुझे लगता है मेरी मेहनत ज़रूर रंग लेके आएगी। आप इस क्रीम को हफ्ते में दो बार या एक बार लगा सकते हो। मैं लगाने वाली हूँ हफ्ते में दो बार, क्योंकि दो बार मैं हेड वॉश करती हूँ हफ्ते में, तो आप भी कोशिश करना कि दो बार ही लगाना। तो गाइज़ मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं लगाते लगाते। अब देखो प्रॉपर, मतलब सच बता रही हूँ, शाइन बहुत अच्छी आ रही है। गाइज़ मैं गंजी हो चुकी थी बिल्कुल। तो मेथी दाने वाला हेयर मास्क भी मैं लगाती हूँ, वो मैंने वीडियो ऑलरेडी डाली हुई है, तो आप जाके देख लेना। शॉर्ट डाली है आई थिंक मैंने, तो आप जाके ज़रूर चेक करना, बहुत ही इफेक्टिव है। मैं गंजी हो चुकी थी गाइज, आपको पता है मेरा बेटा हुआ, जिनको नहीं पता उनको बता रही हूँ, मेरे बेटे के बाद ना मैं साइड से मतलब गंजी हो चुकी थी बिल्कुल। तो गाइज ऐसे कॉम करना अपने आप, बिल्कुल बाल सीधे रखना, तो मतलब ना बिल्कुल बल नहीं पड़ना चाहिए, जैसे मैंने वीडियो में देखा था। तो देखते हैं गाइज रिजल्ट पूरा आना चाहिए। नहीं, गंद भी बहुत पड़ चुका है नीचे, मुझे ही साफ करना पड़ेगा क्योंकि हमारी काम वाली आंटी काम करके जा चुकी है। तो मतलब काफ़ी मुश्किल हो रहा था मुझे कॉम करना, क्योंकि ऑलरेडी मेरे हाथ गंदे थे, मेरे कपड़े भी गंदे हो गए थे, नीचे भी देखो मेरा पीछे बैठा घूम रहा है, ध्यान से वीडियो को देखना। मुझे ठंड बहुत ज़्यादा आ रही है। आपको पता है मैं किस चीज़ की तैयारी कर रही हूँ, मेरा बर्थडे आ रहा है पच्चीस दिसंबर को, उससे पहले पहले मैंने अपने बाल बिल्कुल ठीक करने हैं। देखते हैं ठीक होते कि नहीं। देखो गाइज मैं बहुत कुछ करा चुकी हूँ, मैं गंजी हो चुकी हूँ, अभी तो फिर भी ठीक हो चुके हैं। मैं Homemade प्रोडक्ट ही अब यूज़ करती हूँ, जैसे ममाअर्थ का भी फ़िलहाल मैं शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। मतलब कोई भी केमिकल वाला नहीं यूज़ करना।
आपने जो भी शैम्पू यूज़ करना ना, सल्फ़र फ्री यूज़ करना। तो मैं जा रही हूँ नहाने के लिए, ठंड बहुत ज़्यादा लग रही है, शाम का टाइम हो चुका है, करते करते धूप में नहीं आपने बैठना, नॉर्मल और उसमें ही बैठना टेम्परेचर में। तो गाइज़ मैं हेड वॉश कर चुकी हूँ, तो देखते हैं इसका रिज़ल्ट। ठंड बहुत ज़्यादा मुझे लगी। तो गाइज़ बहुत एक्साइटेड, वन टू थ्री स्टार्ट। ये देखो फाइनली हेयर गाइज़ अभी तक मैंने भी नहीं देखे। गाइज़ शाइन तो बहुत अच्छी आई थी बालों में, मतलब मज़ा आ गया। मतलब सच में जिसने भी वीडियो बनाई है उसको मैं thank you बोलना चाहूँगी ट्रक भर के, थैंक यू सो मच कि आपने वीडियो हमारे साथ शेयर की। तो मैं भी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये वीडियो। मेरी वीडियो को भी लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, मैंने भी की है उन्हों की वीडियो। तो मैंने थोड़ा सा सीरम यूज़ किया है मैट्रिक्स का, इस चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना कि आपने शैम्पू यूज़ करना है वो सल्फ़र फ्री ही यूज़ करना है। मेरी बहुत मेहनत लगी इस वीडियो में बना बनाने में और शूट करने में। तो गाइज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट वाली बात है, कमेंट लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, और किसी को भी प्रॉब्लम है उनके साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करना, क्योंकि मैं परेशान हूँ, मेरे जैसे और बहुत माएँ हैं, बहुत लड़कियाँ हैं जो कि अपने बालों से परेशान हैं। अभी मेरे बाल बिल्कुल गीले हैं, पर फील करके सीरियसली बता रही हूँ गाइस, बहुत इफेक्टिव वीडियो है, आप भी ज़रूर अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना।
आपने अपने बाल ड्राई बिल्कुल भी नहीं करने के, जो भी आपने प्रोडक्ट लगाया उसका असर ख़त्म हो जाएगा। तो मैंने कहा बता दूं आपको, इन चीज़ों का ध्यान आपने ज़रूर रखना है। हाँ, मुझे एक बात बताना मैं आपको भूल गई, आपके बाल ड्राई है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा कोकोनट ऑयल या कोई भी ऑयल दो चम्मच मिक्स कर सकते हो। Guys like comment share video को ज़रूर करना। So take care, bye bye. बहुत मेहनत लगी।